नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, apple ने कुछ समय पहले अपने annual world wide developer conference में आईफोन्स के लिए अपने नए सॉफ्टवेयर ios 16 को अनाउंस किया था। हालाँकि दोस्तों, इस सॉफ्टवेयर का पब्लिक वर्जन सितंबर के आसपास आएगा, पर आप में से बहुत से लोग अभी इसको एक्सपीरियंस करके देखना चाहते होंगे। ऐसे में दोस्तों, आप ios 16 के पब्लिक बीटा वर्जन को अपने फोन में डाउनलोड करके एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ios 16 का पब्लिक बीटा दोस्तों आपको iphone 8 ऑनवर्ड सभी iphone मॉडल्स में देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं कि ios 16 के पब्लिक बीटा को अपने फोन में इंस्टॉल कैसे करना है। दोस्तों, इस पब्लिक बीटा को अपने फोन में इंस्टॉल करने से पहले हमें चेक करना होगा कि आपके फोन में पहले से ही कोई बीटा प्रोफाइल इंस्टॉल तो नहीं है। इसके लिए दोस्तों आप अपने फोन की सेटिंग्स में जाएं। सेटिंग में दोस्तों आप जनरल टैब में जाएं। अब जनरल टैब में दोस्तों आप यहाँ पर ये ऑप्शन देख सकते हैं VPN and device management का। इस ऑप्शन के ऊपर आप टैप करें। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे फोन में यहाँ पर ios 15 की बीटा प्रोफाइल इंस्टॉल्ड है। अब दोस्तों ios 16 का पब्लिक बीटा इंस्टॉल करने से पहले आप इस प्रोफाइल को अपने फोन से डिलीट कर लें। इसको डिलीट करने के लिए आप इस प्रोफाइल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप करें और उसके बाद आप यहाँ पर ये रिमूव प्रोफाइल का ऑप्शन देख सकते हैं, इसके ऊपर आप टैप कर दीजिए। अब आपको ये दोबारा से रिमूव का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आप टैप कर दीजिए। अब दोस्तों आपको ये पॉपअप मैसेज देखने को मिलेगा कि you have to restart your phone. यहाँ पर आप इस रीस्टार्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। अब दोस्तों आपका फोन रीस्टार्ट हो जाएगा और आपके फोन से वो बीटा प्रोफाइल डिलीट हो जाएगी। अब दोस्तों हमारे फोन से बीटा प्रोफाइल डिलीट हो गई है। इसको चेक करने के लिए हम दोबारा से अपने फोन की सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पर जनरल टैब में VPN and device management वाले ऑप्शन में जाएंगे। अब दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर कोई भी बीटा प्रोफाइल देखने को नहीं मिल रही है आपके फोन में। अगर दोस्तों आपके फोन में पहले से ही कोई बीटा प्रोफाइल इंस्टॉल नहीं होगी तो वो प्रोफाइल आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी। अब दोस्तों इसके बाद आपको अपने फोन में सफारी ब्राउजर को ओपन करना है। दोस्तों यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये स्टेप आपको सिर्फ सफारी ब्राउजर में ही करना है, क्रोम या किसी और ब्राउजर पर दोस्तों ये काम नहीं करेगा। अब दोस्तों आप अपने सफारी ब्राउजर में लिंक ओपन करें beta dot apple dot com. अब आपके सामने दोस्तों ये apple के बीटा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम का वेब पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर दोस्तों आपको ये दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, साइन अप और साइन इन के। अगर दोस्तों आप पहले से apple के बीटा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम के मेंबर हैं तो आप यहाँ पर साइन इन कर लीजिए, और अगर दोस्तों आप इस बीटा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम के मेंबर नहीं हैं तो आप पहले यहाँ पर इस साइन अप वाले ऑप्शन में टैप करके यहाँ पर साइन अप कर लीजिए। मैं दोस्तों पहले से ही सॉफ्टवेयर प्रोग्राम का मेंबर हूँ तो मैं यहाँ पर साइन इन कर लूंगा। अपने apple आईडी से साइन इन करने के बाद दोस्तों आपको अपने सामने ये पेज देखने को मिलेगा गाइड फॉर पब्लिक बीटास का। यहाँ पर दोस्तों आपको ये ऑप्शन देखने को मिलेंगे iOS, iPadOS, macOS, tvOS और WatchOS के। यहाँ पर दोस्तों हम iOS 16 का पब्लिक बीटा इंस्टॉल करना चाहते हैं, इसलिए हम इस iOS वाले ऑप्शन में यहाँ पर जाएंगे। अब यहाँ पर iOS वाले ऑप्शन में दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे गेट स्टार्टेड वाला ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन में दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इनरोल योर iOS device का ये ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर दोस्तों आप इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। अब दोस्तों आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको ये बोलेगा कि आप अपने फोन का यहाँ पर बैकअप ले लीजिए। दोस्तों मैं भी यहाँ पर आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप इस बीटा प्रोफाइल को अपने फोन में इंस्टॉल करने से पहले अपने फोन का बैकअप या तो iCloud पर ले लीजिए या फिर दोस्तों आप अपने विंडोज कंप्यूटर में iTunes पर या फिर मैक में फाइंडर में अपने iphone का बैकअप ले लीजिए। अपने फ़ोन का बैकअप लेने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर इस इंस्टॉल प्रोफाइल वाले ऑप्शन में देख सकते हैं, नीचे ये डाउनलोड प्रोफाइल का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप इस डाउनलोड प्रोफाइल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर दीजिए। अब दोस्तों आपको ये पॉपअप मैसेज देखने को मिलेगा कि this website is trying to download a configuration profile, do you want to allow this. यहाँ पर आप इस अलाउ वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। अब आपको ये ऑप्शन देखने को मिलता है कि profile downloaded, review this profile in settings app if you want to install it. अब यहाँ पर आप इसको क्लोज कर दीजिए दोस्तों और यहाँ पर सफारी से बाहर आ जाइए। इसके बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाइए। अब सेटिंग में दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है प्रोफाइल डाउनलोडेड का। इस ऑप्शन के ऊपर आप टैप कर दीजिए। अब दोस्तों आपको ये स्क्रीन देखने को मिलेगा iOS 16 and iPadOS 16 beta profile का। यहाँ पर दोस्तों आप ऊपर ऑप्शन देख सकते हैं इंस्टॉल का। यहाँ पर आप इस इंस्टॉल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर दीजिए। अब आपको अपने सामने एक टर्म्स एंड कंडीशन देखने को मिलेगी। यहाँ पर भी दोस्तों आप ऊपर इस इंस्टॉल वाले ऑप्शन के ऊपर टैप कर दीजिए। अब यहाँ पर आपको दोबारा से नीचे इंस्टॉल वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी आप इस इंस्टॉल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। अब दोस्तों आपको यह पॉपअप देखने को मिल रहा है कि रीस्टार्ट रिक्वायर्ड। यहाँ से आप अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर दीजिए। ऐसा करने से दोस्तों आपका फ़ोन रीस्टार्ट हो जाएगा और आपके फ़ोन में ये बीटा प्रोफाइल इंस्टॉल हो जाएगी। अब दोस्तों आपका फ़ोन जब रीस्टार्ट हो जाएगा तो आप वापस अपने फ़ोन में सेटिंग्स में जाएं। सेटिंग में दोस्तों आप यहाँ पर जनरल टैब में जाएं और जनरल टैब में दोस्तों आप इस सॉफ्टवेयर अपडेट वाले ऑप्शन के ऊपर जाएं। जब दोस्तों आप इस सॉफ्टवेयर अपडेट वाले सेक्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ पर ये स्क्रीन देखने को मिलेगा iOS 16 public beta का। यहाँ पर दोस्तों अब आप इस पब्लिक बीटा को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर डाउनलोड एंड इंस्टॉल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए। अब दोस्तों iOS 16 की ये पब्लिक बीटा प्रोफाइल आपके फ़ोन में डाउनलोड और इंस्टॉल हो जाएगी। तो दोस्तों अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे फ़ोन में iOS 16 का बीटा प्रोफाइल इंस्टॉल हो गया है। अगर हम दोस्तों यहाँ अपने फ़ोन की सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पर दोस्तों जनरल टैब में अबाउट में जाते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर iOS version शो हो रहा है iOS 16। दोस्तों अगर कुछ समय iOS 16 आपको अपने फ़ोन में यूज़ करने के बाद ऐसा लगता है कि आप इस iOS 16 के वर्जन से खुश नहीं हैं तो आप अपने फ़ोन को डाउनग्रेड करके वापस iOS 15 पर जा सकते हैं। ये कैसे करना है दोस्तों, इसके लिए आप हमारा वीडियो देख सकते हैं जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और दोस्तों अगर आप iOS 16 में आने वाले कुछ कमाल के फीचर्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप उससे रिलेटेड हमारे वीडियोस नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। और दोस्तों फ्यूचर में iOS 16 में आने वाले कुछ और नए फीचर्स के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आपको उन वीडियोस के बारे में टाइमली इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने फ़ोन में iOS 16 का पब्लिक बीटा इंस्टॉल कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो यूजफुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।